Barabazar में छप्पन लाख रुपए के साथ छह लोग गिरफ्तार। बड़ा बाजार थाना इलाके में हवाला कारोबारियों के खिलाफ विशेष अभियान चलाकर कोलकाता पुलिस की एआरएस और डीडी की टीम ने तीन अलग अलग जगह छापेमारी करके कुल नौ लोगों को गिरफ्तार किया है। पुलिस ने अभियुक्तों के पास से छप्पन लाख रुपए बरामद किए हैं। सूत्रों के अनुसार सोमवार की दोपहर पुलिस ने एमजी रोड इलाके से कपिल चरण बेहरा नाम के एक व्यक्ति को संदिग्ध हालत में घूमता हुआ देखा। जब उसकी तलाशी ली तो उसके पास से 12 लाख रुपए बरामद किए। रुपयों के बारे में पूछे जाने पर व्यक्ति संतोषजनक जवाब नहीं दे सका, जिसके बाद पुलिस ने रुपयों को जब्त कर उसे गिरफ्तार कर लिया। अभियुक्त से पूछताछ के बाद पुलिस ने रविंद्र सरणी इलाके में स्थित एक मकान के दूसरे मंजिल पर स्थित कमरे में तलाशी अभियान चलाकर पांच अन्य लोगों को हवाला के रुपए के साथ गिरफ्तार किया। पुलिस ने मौके से पंद्रह लाख सत्तानवे हजार सात सौ रुपए बरामद किए। गिरफ्तार अभियुक्तों से मिली जानकारी के बाद डीडी की टीम ने तीन अन्य लोगों को रुपयों के साथ गिरफ्तार किया है। Barabazar में छप्पन लाख रुपए के साथ छह लोग गिरफ्तार। Barabazar थाना इलाके में हवाला कारोबारियों के खिलाफ विशेष अभियान चलाकर कोलकाता पुलिस की एआरएस और डीडी की टीम ने तीन अलग अलग जगह छापेमारी करके कुल नौ लोगों को गिरफ्तार किया है। पुलिस ने अभियुक्तों के पास से छप्पन लाख रुपए बरामद किए हैं। सूत्रों के अनुसार सोमवार की दोपहर पुलिस ने एमजी रोड इलाके से कपिल चरण बेहरा नाम के एक व्यक्ति को संदिग्ध हालत में घूमता हुआ देखा। जब उसकी तलाशी ली तो उसके पास से 12 लाख रुपए बरामद किए। रुपयों के बारे में पूछे जाने पर व्यक्ति संतोषजनक जवाब नहीं दे सका, जिसके बाद पुलिस ने रुपयों को जब्त कर उसे गिरफ्तार कर लिया। अभियुक्त से पूछताछ के बाद पुलिस ने रविंद्र सरणी इलाके में स्थित एक मकान के दूसरे मंजिल पर स्थित कमरे में तलाशी अभियान चलाकर पांच अन्य लोगों को हवाला के रुपए के साथ गिरफ्तार किया। पुलिस ने मौके से पंद्रह लाख सत्तानवे हजार सात सौ रुपए बरामद किए। गिरफ्तार अभियुक्तों से मिली जानकारी के बाद डीडी की टीम ने तीन अन्य लोगों को रुपयों के साथ गिरफ्तार किया है। Barabazar में छप्पन लाख रुपए के साथ छह लोग गिरफ्तार। Barabazar थाना इलाके में हवाला कारोबारियों के खिलाफ विशेष अभियान चलाकर कोलकाता पुलिस की एआरएस और डीडी की टीम ने तीन अलग अलग जगह छापेमारी करके कुल नौ लोगों को गिरफ्तार किया है। पुलिस ने अभियुक्तों के पास से छप्पन लाख रुपए बरामद किए हैं। सूत्रों के अनुसार सोमवार की दोपहर पुलिस ने एमजी रोड इलाके से कपिल चरण बेहरा नाम के एक व्यक्ति को संदिग्ध हालत में घूमता हुआ देखा। जब उसकी तलाशी ली तो उसके पास से 12 लाख रुपए बरामद किए।